हेलो गाइस अगर आपके पास व्यूवर जडवन प्रो का मुबाइल है तो जैसे आप किसी फोटो को से रट करके यहां पर मुफ टू दी फाइल से इपके उपर क्लिक कर देते हैं तो यहां पर मैं क्लिक कर देते हैं उसके पास तो मैंने यहां पर पासवर्ड सेट किया तो यह फोटो यहां से गायब हो गई तो आप यहां पर बहुत प्रसान हो जाते होंगे कि यह फोटो मेरी कहां पर गई और मैं इसे कैसे रिकावर के सकते वीडियों तो चलिए वीडियों सुरू करते हैं कि अ तो यहांप में मूज़व टू दी फाइल सेब करने करके यहांसे दुबारस यहां पर पास्वड सेट कर लेता हूं और इसे महाप पे SEND कर देता हूं तो यह फोटा यहांसे गायब हो चुकी है तो अभी यह फोटा को हम वापी से लेकर आसको तो इसे सानने के लिए है कि मैंने यहां पहले से यह पे सेthough किया हुगा अगर आपने यहां पर लोग के तो आपके पास यहां पर डिरेक्ट ओपन हो जाएगा जैसे क्लियों का बीच में यहां पर यहां यहां करता करके छाओ आपको एड़्जी फोट और तो आपको उन करना है और आपको ओरिजिनल डिशनरी अगर आप ओरिजिनल डिशनरी पर क्लिक कर देती है जिस लोकेशन से आपके यह फोटो यहां पर आई है उसी लोकेशन में आपके वहां पर यह चले जाए अगर आप अधर डिशनरी पर क्लिक करते हैं तो आप इनमें अपनी मर्जी से उस location में इन फोटो को transfer कर सकती है तो फिलाल अब बेक चलाता हूँ और यहाँ पर edit पर जाके इन फोटो को select करता हूँ और यहाँ पर move out के पर click करता हूँ तो यहाँ पर मैं original dictionary पर click कर देता हूँ तो यह photo मेरी जहां से मेरी आई है वहाँ पर चली गई होगी तो जैसे कि अभी मैं यहाँ पर back आके यहाँ पर album open कर लेता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ डाउनलोड की folder में यहाँ रख्योगी ते फोटो तो यहाँ पर यह फोटो यहाँ दुबारा से मेरी वापिस आ चुकी है तो इस तरह से आप इन फोटो को वापिस ला सकते हैं तो दिरसल इस option का हम तब यूज़ करते हैं जब आमें अपनी फोटो को आइड करना होता है या application, song, video किसी भी चीज़ को हम यहाँ पर आइड कर सकते हैं इस option का use हम तब करते हैं तो उमीद करते हूँ आपके लिए ये वीडियो बहुत ही helpful रही होगी पसंद आइए तो प्लीस इस वीडियो को like जूर कर दीज़ेगा ऐसी latest वीडियो कम समय में हमारे चैनल पर देखने के लिए चैनल को subscribe कर लिज़ेगा मिलते हैं आपको next video